अनुमंडलीय व्यापार नगरी तेघरा बाजार में मिलावटी सरसों तेल का कारोबार बड़े पैमाने पर फल फूल रहा है, जो आम आदमी के जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ है। तेघरा बाजार के कन्हैया भवन के बगल के गोदाम में सरसों तेल माफिया, जो कि तेघरा पुरानी बाजार निवासी शिवजी पोदार का पुत्र लक्ष्मण पोदार के द्वारा अवैध तरीके से सरसों का तेल टैंकलोरी से मंगवाकर बड़े बड़े टंकी में स्टोर करके उसमें मिलावट कर बड़े पैमाने पर डब्बे में पैकिंग, सीलिंग और लेबलिंग करवाई जाती है, जिसमें सरसों तेल कंपनी के कई ब्रांड का लेबल लगाकर इस जहरीले तेल को तेघरा क्षेत्र के अलावा दूर दराज तक इसकी सप्लाई होती है। इतना ही नहीं बड़े बड़े प्लास्टिक के जार में डालकर इसकी सप्लाई मिठाई दुकानों में, होटलों में एवं अन्य क्षेत्रों में कम कीमत पर की जाती है। यह गोरख धंधा बरसों से चलाई जा रही है और यह जिला प्रशासन के नाक तले बड़े ही अच्छी स्थिति में फल फूल रहा है, जिससे प्रशासन आज तक अनभिज्ञ बनी फिर रही है। 25 मार्च सुबह 9 बजे अनुमंडल पदाधिकारी राकेश कुमार एवं प्रखंड प्रभारी आपूर्ति पदाधिकारी राम कुमार के द्वारा अवैध तेल के ठिकाने पर छापेमारी की गई, जिसमें 20,260 केजी नकली सरसों तेल को टैंकर संख्या यूपी छः सात ए टी दो नौ नौ पाँच को जब्त किया है। इसके द्वारा पाइप से बड़े बड़े टंकी में अनलोड किया जा रहा था। एक सौ पैंसठ टीन प्रत्येक टीन में लगभग तेरह के जी अलग अलग ब्रांड का पैकेजिंग की हुई बरामद हुई है। जिन जिन ब्रांडों की नकली पैकेजिंग वाली तेल बरामद हुई उनके नाम कुछ इस प्रकार हैं। पालकी, सखी, गुलमोहर इत्यादि ब्रांड का लेबल लगा हुआ नकली तेल बरामद हुई है। पाँच सौ अंठावन खाली टीन भी जब्त की गई है। इस पर टेलीफोन, पालकी, कोल्हू एवं सखी का रैपर लगा हुआ था। पाँच सौ तिरसठ पैक किए गए टीन के डब्बे पर एमआरपी एवं एक्सपायरी डेट आदि अंकित नहीं था। छापेमारी के वक्त धंधेबाज द्वारा आगत निर्गत भंडार से संबंधित कोई भी पंजी नहीं दिखाया गया। गोदाम के बाहर किसी भी प्रकार का प्रदर्शित पट या बोर्ड नहीं लगा हुआ था, जो नियम के विपरीत है। इससे ज्ञात होता है कि यह बहुत ही बड़ी गंभीर और संवेदनशील घिनौना अपराध है। इससे आम आदमी के जीवन पर बहुत गलत प्रभाव पड़ रहा है, जिससे उनके जीवन की क्षति हो सकती है। छापेमारी के दौरान अनुमंडल पदाधिकारी तेघरा, आपूर्ति पदाधिकारी तेघरा, पुलिस पदाधिकारी संगठित रूप से मौजूद थे। सरसों तेल माफिया लक्ष्मण पोदार के समक्ष गोदाम के सभी द्वार को सील किया गया। साथ ही तेल माफिया को गिरफ्तार करते हुए कई छोटे छोटे बोतल में तेल के सैंपल लिए गए। इस अवैध गोरखे धंधे के खुलासे के बाद तेघरा बाजार के कारोबारियों में हड़कंप मचा हुआ है। वहीं आम जनता इस जहरीले मिलावटी सरसों तेल के धंधे के खुलासा से चिंतित और आशंकित है।
न जाने इस तरह के मिलावट और भी कई अन्य सामग्रियों में की जाती रही है। मिलावटी एवं कालाबाजारियों का धंधा चल रहा हो, इससे प्रशासन और आम जनता अनभिज्ञ है। आम लोगों का कहना है कि इस तरह के काले धंधे से जुड़े लोग अपनी तिजोरी भरने की आड़ में हजारों लोगों के जीवन के साथ बहुत बड़ा धोखा और खिलवाड़ कर रहे हैं। ऐसे लोगों पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए और इस कार्रवाई के खुलासे सार्वजनिक हो ताकि ऐसे जीवन से जुड़े हुए वस्तुओं में मिलावटी एवं कालाबाजारी करने वालों को सबक मिल सके। बीएनपी न्यूज के लिए तेघरा से संवाददाता मिराज आलम की रिपोर्ट।